आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग अपनी प्रोडक्टिविटी को कैसे इंप्रूव कर सकते हो एज अ डेवलपर। मुझे काफ़ी अप्रिसिएशन लोग देते हैं, कहते हैं यार आप इतनी सारी चीज़ें इतने कम टाइम में और इतनी कंसिस्टेंसी के साथ कैसे कर पाते हो। मैंने हंड्रेड डेज ऑफ कोड का कोर्स बनाया था, अगर आप लोगों को याद हो, उसमें मैंने सौ दिन लगातार वीडियोस डाले थे। इसका मतलब ये नहीं है कि मैंने अपने नॉर्मल काम सारे बंद कर दिए थे डेली लाइफ के। उस टाइम पर मैंने इंजॉय भी किया था, अपने काम भी किए थे, hundred days of code challenge भी कंप्लीट किया था और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं डेली डेली की, वो भी करी थी। कैसे मैं ये सब कर पाया था, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टिप्स दूंगा जो कि आप लोगों की प्रोडक्टिविटी बढ़ा देगी एज अ वेब डेवलपर या फिर किसी भी तरह का डेवलपर फॉर that matter यार। तो सबसे पहली टिप जो मैं आप लोगों को देने जाऊंगा वो है कि शेड्यूल्स बनाओ। और when I से शेड्यूल्स बनाओ, इसका मतलब ये नहीं है कि आप लोगों को अपना पूरा पूरा वीक प्लान कर लेना है और आप लोगों को जो है टाइम टेबल के हिसाब से चलना है। I understand कि टाइम टेबल के हिसाब से एग्जैक्टली चलना कभी कभी डिफिकल्ट हो जाता है, लेकिन जब आप सुबह को उठते हो, अगर आप एक पेपर पर बहुत ही रफली लिख लो कि यार आज मुझे एक से दो तक ये करना है, चार से छः तक ये करना है, सात से आठ मुझे कहीं जाना है और उसके बाद नौ से दस ये करके मुझे अपने दिन को खत्म कर देना है। अगर इस टाइप के शेड्यूल्स आप लोग बनाओगे, कुछ नहीं तो कुछ नहीं तो आपको ये रियलाइज होगा कि यार आप जो सोचते हो वो कर पाते हो कि नहीं कर पाते हो, अगर कर पाते हो तो कितनी हद तक कर पाते हो और नहीं कर पाते हो तो अगले दिन आपको उसको कर पाने के लिए क्या करना पड़ेगा, if that make sense. कुल मिला के मेरे कहने का पॉइंट यहाँ पर यह है कि आप लोग अपने आप को बेहतर तरह से समझोगे कि कहाँ पर प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तो शेड्यूल्स बनाओ और उस शेड्यूल में काम करने की कोशिश करो ताकि आप कम टाइम में ज्यादा कर पाओ। इसलिए नहीं कि आप लोगों को एक प्रोडक्टिविटी मशीन बनना है, लेकिन इसलिए कि यार आप जिस काम को तीन दिन लगा रहे थे करने में, अपने आप को लॉक कर ले रहे थे कि यार मुझे ये करना है, ये करना है, ये करना है, वो काम शायद आप एक दिन में कर लो और जो बचे हुए दो दिन है उसमें किसी ट्रिप पे चले जाओ या कुछ और कर लो, कहीं खेलने चले जाओ, एंजॉय करो। बात तो वही है ना, तीन दिन में काम को कर लो या फिर आप लोग एक दिन में करके दो दिन एंजॉय कर लो। I hope that makes sense. अपने टास्क को शेड्यूल करने के लिए आप लोग स्प्रेडशीट्स वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं। जितना आप नोट डाउन करोगे चीज़ों को उतना ज़्यादा आप लोगों के लिए बेनिफिशियल होगा। और यहीं पर मैं बात करना चाहूँगा WPS की। WPS एक स्वीट ऑफ ऑफिस प्रोडक्ट्स है जो कि आप लोगों को राइटर देता है, स्प्रेडशीट्स के लिए टूल्स देता है और उसी के साथ साथ पीडीएफ वगैरह के लिए टूल्स आप लोगों को देता है, वो भी at a very competitive pricing. तो अगर आप लोग एक बहुत ही कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग में एक बहुत ही बढ़िया ऑफिस स्वीट ढूंढ रहे हैं तो WPS is a go to product जो कि आप लोगों को मैं रिकमेंड करता हूँ। इसका एक तो स्टैंडर्ड वर्जन है जो कि एब्सोल्युटली फ्री है, तो आप लोग स्टैंडर्ड वर्जन को तो फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर ही सकते हो। उसी के साथ साथ WPS का प्रो वर्जन है जो कि इतनी कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग के साथ आता है कि it is going to be bang for your buck. तो अगर आप लोग भी WPS को ट्राई आउट करना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक को चेकआउट कर लेना। WPS के प्रोडक्ट्स में AI भी इंटीग्रेटेड है जो कि आपकी प्रोडक्टिविटी को एक अलग ही लेवल पर ले जाएगा, तो इसलिए मैं रिकमेंड करता हूँ WPS Office को। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, आप लोग इसको डाउनलोड जरूर करना और मुझे बताना कि यार इसका एआई आप लोगों को कैसा लगा। इसके बाद जो दूसरी टिप मैं आप लोगों को देखना चाहता हूँ वो है कि get rid of all the distractions. अगर आप लोगों की जिंदगी में डिस्ट्रैक्शंस रहेंगे वाइल यू आर वर्किंग, आपकी प्रोडक्टिविटी अपने आप नीचे चली जाएगी। क्योंकि आज की तारीख में फोन एक ऐसी चीज़ है, अगर आप लोगों को एक नोटिफिकेशन आ गया मान लो और उसमें लिखा हुआ है कि यार ये ये चीज़ है, आप लोग ये खरीद लो, आपके हाथ में फोन आया नहीं और आपका अगला एक घंटा खराब हुआ नहीं। तो इसीलिए आप लोग फोकस मोड पे जाओ। मैं ये नहीं कह रहा हूँ पूरे दिन फोकस मोड पे बैठे रहो। What I am trying to say is, अगर आप लोगों ने एक घंटा डिसाइड किया है कि यार मैं इस चीज़ पे दूंगा, तो आपको एक घंटा उसी चीज़ पे देना है, कुछ और आप नहीं कर सकते। फिर एक पोमोडोरो टेक्निक के बारे में आप लोगों को बताता हूँ कि यार 25 मिनट के फोकस मोड में चले जाओ, फिर उसके बाद ब्रेक ले लो 5-10 मिनट का, फिर 25-25 मिनट के फोकस मोड पे चले जाओ, फिर ब्रेक ले लो 5 मिनट का। इस तरह से आप लोग करोगे ना तो आप ज्यादा टाइम तक अपने आप को फोकस कर पाओगे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ जिंदगी भर आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा टाइम काम करना है, लेकिन कभी-कभी जरूरत पड़ती है। मुझे आई I T JEE के टाइम पर इस टेक्निक ने बहुत हेल्प करी थी। इसके बाद जो तीसरी टिप है वो ये है कि जब आप एज अ डेवलपर काम कर रहे हो तो कीबोर्ड शॉर्टकट्स का इस्तेमाल करो, और कीबोर्ड शॉर्टकट का इतना इस्तेमाल करो कम से कम कि यार आप लोगों को वो टाइम बचा कर दे रहे हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप लोग वी एस कोड इस्तेमाल कर रहे हो और आप लोगों को पता ही नहीं है कि भाई लाइन को रिप्लिकेट करने का क्या शॉर्टकट है, देन समथिंग इज मिसिंग यार, आप लोगों को उस चीज़ को फिक्स करनी पड़ेगी। उसी के साथ साथ बार बार अगर आप किसी एक ही टास्क को रिपीटेडली करते हुए पा रहे हो, automated somehow, use code snippets, install extensions, अपने वर्किंग एनवायरनमेंट को इतना कंफर्टेबल बना लो कि आप लोगों को ये लगे कि हाँ यार मैं कम से कम कुछ रिपीटेटिव टास्क नहीं कर रहा हूँ, मैं वैल्यू ऐड कर रहा हूँ, जो भी कर रहा हूँ मैं उसमें अपना दिमाग लगाकर कुछ ऐसी चीज़ कर रहा हूँ जो कि शायद मशीन नहीं कर सकती। ऐसे में आप लोग उस काम पे फोकस कर पाएंगे जिसके लिए आप बने हो। इसके बाद जो चौथी टिप मैं आप लोगों को देना चाहता हूँ वो ये है कि जहां पर आप लोग काम कर रहे हो उसको इतना कंफर्टेबल रखो कि आप लोगों को भागना ना पड़े। फॉर एग्जाम्पल, बहुत सारे लोग अपनी हेल्थ का ध्यान नहीं रखते हैं और स्टूल पर बैठ जाते हैं या फिर उनको कंफर्टेबल बिल्कुल भी नहीं लगता है, ऐसी जगह पर बैठ जाते हैं। अगर आप लोग कहीं पर बैठकर फॉर स्ट्रेट 2-3 घंटे काम कर रहे हो तो आप लोगों को यार एक चीज़ का ध्यान तो रखना पड़ेगा कि आप वहां पर बैठकर कंफर्टेबल हो। फिर उसके बाद आपकी नीज न्यूट्रल पोजीशन में है कि नहीं है, आप लोग की बैक स्ट्रेट है कि नहीं है, ये चीज़ आप लोगों को जो है देखनी पड़ेगी। क्योंकि अगर आप एक ऐसी पोजीशन में बैठते हो कि यार आपको पेन होने लगता है इससे एक घंटा बैठ के, आधा घंटा बैठ के, then this is a big problem. हालांकि मैं रिकमेंड ये करूंगा कि आप लोग रेगुलर बीच बीच में 5-5 मिनट के ब्रेक्स लेते रहो, जैसे कि मैंने अभी आप लोग को फोकस मोड वाली टेक्निक में बताया था। बट स्टिल अगर आप जहां पर बैठ रहे हो, जहां पर आप लोग काम कर रहे हो, वही एक ऐसी पोजीशन में बिठाता है आपको जिसमें आपको पेन हो रहा है, वो आपकी हेल्थ को खराब कर रहा है, तो आपका एक सबकॉन्शियस माइंड आपसे ये कहेगा चलो यार उठो यहाँ से, जल्दी से आराम की तरफ भागो। आपको अपनी वर्क प्लेस को एज कंफर्टेबल एज पॉसिबल बनाना है, फिर चाहे वो ऑफिस में हो, चाहे वो आपके कॉलेज में हो, चाहे वो आपके हॉस्टल में हो, या चाहे वो आपके घर पे हो, आपकी वर्क प्लेस कहीं पर भी हो जहां बैठकर आप लोग काम कर रहे हो वो कंफर्टेबल होना चाहिए। आप लोग अगर पॉसिबल हो तो मल्टीपल मॉनिटर्स का इस्तेमाल करो because it helps a lot. लेकिन लैपटॉप में भी मैंने पर्सनली काफी अरसे तक काम किया, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। इसके बाद last but not the least, use A I tools as much as possible. Chat GPT free है, चैट जीपीटी जैसे पता नहीं कितने एआई फ्री हैं और आने वाले टाइम में जाने कितने एआई फ्री होंगे। आपको एआई पे डिपेंड नहीं होना, ये मत सोचो कि एआई मेरा 100% काम कर दे। आपको करना ये है कि एआई से अपना लेटर से फोर्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट काम करा लेना है फिफ्टी परसेंट खुद वैल्यू ऐड करना है और वो जो पैकेज बन के आएगा ना फिर उसकी बात ही और होगी। तो आप लोगों को ये चीज़ करनी है and you will find yourself very productive over time अगर आप लोग ये सारी टिप्स को इंप्लीमेंट करते हैं तो। तो आई होप कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा और आपकी ज़िंदगी में इस वीडियो ने वैल्यू ऐड करी होगी। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.